नमस्कार बच्चों, मैं हूँ आपकी दोस्ट फूल कुमारी नमस्कार दीदी क्या तुम्हें याद है कि पिछली बार हमने इस वर्ग में चैत्र माह में पढ़ने वाले कौन से पर्व की बात की थी? याद करो, याद करो, तुम्हें भी बड़ा मज़ा आया था? ओ हाँ, हमने बात की थी नव समवच्चर के बारे में, हमारे हिंदी बांचांग के नियो एर के बारे में, है ना? बिल्कुल सही तो तुम्हें ये भी याद होगा, कि मैंने कहा था कि यह पर्व नौ दिन तक चलता है, और इसके आखरी दिन पे हम क्या मनाते हैं? राम नव्मी बढ़िया, तो चलो, आज मैं तुम्हें राम नव्मी के बारे में बताने आई हूँ अरे वा दिदी, बताए हाँ कई युक पहले की बात है, चैत्र माह के शुकल पक्ष का समय था शुकल पक्ष यानी महिने का वह समय जब चांद की रोष्णी बढ़ती हुई नजर आती है शुकल पक्ष की नव्मी यानी नौवे दिन को बारबजे अयुध्या के दिन राजकुमार श्री राम का जनन हुआ था उस समय पर अयुध्या के राजा दश्रत थे और उनकी तीन राणिया थी कौशल्या, केकई और सुमित्रा ओ तु राम जी किनके बेटे से दीदी? राम लला को सबसे बड़ी राणी कौशल्या ने जन लिया था तो हुआ क्या था कि राजा दश्रत की उम्र काफी हो रही थी पर उनका कोई पुत्र ही न था जो उनके वंश को आगे चलाता इस कारण वे नंगे पैर श्रंग रिशी के आश्रम में गए उन्होंने उनकी खूप सेवा कर उन्हें प्रसन्न किया और रिशी वशिष्ट के कहने पर राजा दश्रत ने श्रंग रिशी से पुत्र कामिष्टी यग्य करवाने का निवेदन भी किया रिशी दश्रत से प्रसन्न थे इसलिए उन्होंने राजा दश्रत के लिए यग्य करने की हामी भरी यग्य के पून होने पर यग्य कुन से अगनी देव प्रकट हुए तो उन्होंने राजा दशरत को खीर का एक कटोरा दिया और कहा कि वे अपनी तीनो रानियों को ये खीर बांट दे इससे उनकी पुत्र प्राप्ति की इच्छा जरूर पूरी होगी फिर अयोध्या वापस लोटने पर राजा दशरत ने खीर के दो भाग किये एक रानी कौशलय को दिया और दूसरा रानी कई-कई को फिर रानी कौशलय और रानी कई-कई ने अपने अपने भाग से आधा-धा भाग रानी सुमित्रा को दे दिया ओ और फिर चैत्र मा के शुक्ल पक्ष में नौवे दिन प्रभु राम का जन्व हुआ है न दीदी हाँ बिल्कुल सही और इसी दिन को हम राम नवमी के नाम से जानते हैं जो चैत्र नवरात्री का आखरी दिन भी कहलाता है अच्छा यग्यफल के रूप में रानी कोशल्या के राम ही नहीं बल्कि कहकई को भी भरत और सुमित्रा को लक्षमन और शत्रुग्न पैदा हुए राम सबसे बड़े थे इन सारे भाईयों में और बड़े होने पर राजकुमार राम अपने कर्मों की महानता के कारण लोगों के इतने प्रिये हुए कि आज तक भी हम सभी भारतवासी उन्हें मर्यादा पुर्शोत्तम राम की नाम से पूछते हैं और राम नवनी यानि भगवान राम के जन दिन पर हम उनकी खास पूजा करते हैं मंदेर जाकर राम दर्बार के दर्शन करते हैं और भगवान राम की जाकी बना कर शहर में घूमने वाले जुलस में भी भाग लेते हैं बड़ा मजाता है दीदी अरे वाँ ये तो बड़ी अच्छी बात है तुम्हें पता है कहते हैं कि राम नवनी को ये राम स्तुती जरूर गाने चाहिए अरे वाँ दीदी ये तो बहुत बड़िया भजन था हाँ ये तुलसीदाज जी का लिखा बहुत सुन्दर और प्रसिद्ध भजन है अपने परिवार के किसी बड़े से जरूर पूछना कि वह प्रकट क्रपाला दीन दयाला वाला भजन जानते हैं कि नहीं और फिर इसे पूरे परिवार के साथ गाना हाँ दीदी आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमें इस पर्व के बारे में बताने के लिए अब मैं चैत्र नवरात्री के दो सबसे महत्विकून पर्वों के बारे में जानता हूँ हाँ तो अब तुम सब लोग मिलकर इस भजन को गाना सीखो मैं अगले हफते फिर मिलने आऊंगी जै श्री राम जै जै श्री राम भै प्रगट क्रिपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हरशित महतारी उनिमनहारी अदभुत रूप निहारी भै प्रगट क्रिपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हरशित महतारी उनिमनहारी अदभुत रूप निहारी भै प्रगट क्रिपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हरशित महतारी उनिमनहारी अदभुत रूप निहारी अई तगट कृपाला दीन दयाला कौसल या इतकारी परशित महतारी मुनिमन हारी अद गुद रूप निहारी लोचन अभिरामा तनुघन शामा निच आयुध भुजचारी मुशन बन माला नहन बिशाला शोभा सिंधु खरारी लोचन अभिरामा तनुघन शामा निच आयुध भुजचारी मुशन बन माला नहन बिशाला शोभा सिंधु खरारी धै प्रगट कृपाला दीन दयाला कौसल या इतकारी परशित महतारी मुनिमन हारी अद भुत रूप निहारी धै प्रगट कृपाला दीन दयाला कौसल या इतकारी परशित महतारी मुनिमन हारी अद भुत रूप निहारी कह दोई कर जोरी अस्तुति तोरी धी बिधिकराओ अनन्ता माया गुन ग्याना तीत अमाना वेद पुरान बनन्ता भै प्रगट कृपाला दीन दयाला कौसल या इतकारी परशित महतारी मुनिमन हारी अद भुत रूप निहारी कह दगट कृपाला दीन दयाला कौसल या इतकारी परशित महतारी मुनिमन हारी अद भुत रूप निहारी करुना सुख सागर सब गुन आगर जही गाव ही शुति संता सोम महित लागी जन नुरागी धयो प्रकट श्री कंता करुना सुख सागर सब गुन आगर जही गाव ही शुति संता ओ मम हितलागी जन्य अनुरागी भैयो प्रगट श्रीकन तारी भए प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्या हितकारी हरशित महतारी हुनि मनहारी अद्भुत रूप निहारी अई तगट कृपाला दीन दयाला को सल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिवन हारी अद गुद रूप निहारी ब्रम्हांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिवेद कहे ममूर सोबासी यह उपहासी सुनत धीर मति धिर न रहे ब्रम्हांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिवेद कहे ममूर सोबासी यह उपहासी सुनत धीर मति धिर न रहे धै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमन हारी अद भुद रूप निहारी धै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमन हारी अद भुद रूप निहारी उप जाजब ज्याना प्रभ मुस्काना चर्थ बहुत विधिकीन चहे कही कथा सुहाई मा तु बुझाई जेही प्रकार सुत प्रेम लहे भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमन हारी अद भुद रूप निहारी भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमन हारी अद भुद रूप निहारी माता पुनि बोली सो मति डोली तजहु तात यह रूपा कीजे सिसुलीला अति प्रियसीला यह सुख परम अनूपा माता पुनि बोली सो मति डोली सजहु तात यह रूपा कीजे सिसुलीला अति प्रियसीला यह सुख परम अनूपा भै प्रगट कृपाला दीन दयाला कौसल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमनहारी अदभुत रूप निहारी भै प्रगट कृपाला दीन दयाला कौसल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमनहारी अदभुत रूप निहारी सुनि बचन सुजाना रोधन ठाना हुई बालक सुरभूपा यह चर्त जगा वही हर पदपा वही तेन परहि भव कूपा सुनि बचन सुजाना रोधन ठाना हुई बालक सुरभूपा यह चर्त जगावई हर पदपावई तेन परहि भव कूपा भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हर शित महतारी मुनि मनहारी अदबुत रूप निहारी भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हर शित महतारी मुनि मनहारी अदबुत रूप निहारी भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हर शित महतारी मुनि मनहारी अदबुत रूप निहारी भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हर शित महतारी मुनि मनहारी अदबुत रूप निहारी भै प्रगट कृपाला दीन दयाला को सल्याहित कारी हर शित महतारी मुनि मनहारी अदबुत रूप निहारी